जैसे कि हमने देखा कि अगर हमने परमानेंट चेंज करनी है अपने यूआरएल्स के अंदर तो हम वो थ्री ज़ीरो वन रीडायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अक्सर हम परमानेंट चेंजेस नहीं कर सकते यूआरएल्स के अंदर, तब हम कैसे उसको डुप्लीकेशन को हैंडल करेंगे। तो उसकी एक एग्जांपल, जैसे कि मैंने पहले बताया कि मोबाइल स्टोर की एग्जांपल हम दोबारा लेंगे, और ये तीन यूआरएल जैसे आप देख सकते हैं, ये तीन यूआरएल्स हमें चाहिए क्योंकि कस्टमर जब फ़िल्टर करेगा तो वो यूआरएल के थ्रू ही फ़िल्टर होगा, और ये सॉफ्टवेयर इस तरह से बने हुए होते हैं क्योंकि इसके अलावा ऑप्शन नहीं है। तो आपको सॉफ्टवेयर ने ये यूआरएल चेंज करने ही करने हैं। अगर आप इसको रीडायरेक्ट कर देंगे कि फॉर एग्जांपल अगर सेकंड यूआरएल भी फर्स्ट पे चला जाए और अगर थर्ड यूआरएल भी फर्स्ट पे चला जाए तो उसको कभी फिल्टरिंग चलेगी ही नहीं, वो सॉफ्टवेयर ब्रेक हो जाएगा और वो फ़िल्टर नहीं कर सकेगा अपना कंटेंट। सो इसको कैसे हैंडल करना है? इसको हैंडल करने के लिए बेसिकली एक Canonical टैग google ने इंट्रोड्यूस करवाया। ये जिस तरह से मेटा टैग्स होते हैं उस तरह से Canonical टैग्स भी होते हैं। तो पहले अगर आप देखें कि एग्जांपल मैं दोबारा उसी की लूँगा कि मैंने एक मोबाइल स्टोर पे जाकर अपनी सीओडी यानी कैश ऑन डिलीवरी और फोर प्लस रेटिंग जब उसको सेलेक्ट की तो आप देखेंगे नीचे यूआरएल में वो प्रॉपर वो फ़िल्टर होता जा रहा है। अब इससे मुझे क्या नज़र आ रहा है? मुझे वो कंटेंट नज़र आ रहा है या वो मोबाइल नज़र आ रहे हैं जो कैश ऑन डिलीवरी पे मिल सकते हैं और जो बेसिकली फोर स्टार या उससे ज़्यादा की रेटिंग्स रखते हैं। इसको इनेबल करने के लिए मुझे क्या करना है, मुझे एक Canonical टैग लगाना है उस मेन पेज के ऊपर जिसकी ये कॉपी बनते जा रहे हैं, क्योंकि अगर मैं Canonical टैग नहीं लगाऊंगा तो उसको रीडायरेक्ट कर दूंगा तो ये सिस्टम ब्रेक हो जाएगा, ये यूआरएल क्रिएट ही नहीं होगा। जब यूआरएल क्रिएट नहीं होगा तो वो फिल्टर भी नहीं लगेंगे। तो Canonical टैग देखने में कुछ इस तरह का लगता है आपको। ये आ, किसी भी वेबसाइट में अगर आप एक्सप्लोर करें, सोर्स में जाके आप देख सकते हैं Canonical का वर्ड लिखेंगे तो आपको Canonical टैग इस तरह का लिखा हुआ नज़र आएगा। इसमें होता क्या है कि आप जितनी भी कॉपीज़ आप बनते बनाते हैं या आप बनती हैं, सिस्टम वाइड आप एक उसको कमांड दे देते हैं कि भाई इस मेन पेज का ये Canonical टैग है। तो इससे ये होता है कि जितनी भी उसकी कॉपीज़ बनती हैं, google जब उसका वो क्रॉल करता है, उसको उसका कोड पढ़ता है, वो देख लेता है कि अच्छा भाई ये पेज तो है लेकिन इसकी असल पेज यही है। तो उसको वो क्या करेगा कि आप जैसे ये देख सकते हैं कि एक ओरिजिनल कंटेंट जो आपका मेन कंटेंट है वो आपका वो वही रहेगा, आप जितनी भी कॉपीज़ बनाते चले जाएंगे उस पर नीचे Canonical टैग लगे हुए होंगे, तो वो वापस google देखेगा कि अच्छा भाई मैंने तो सिर्फ मेन पेज ही इंडेक्स करना है, मैंने बाकी पेजेस इंडेक्स नहीं करने, क्योंकि google को हम वाज़ेह लफ्ज़ों में canonical टैग्स के थ्रू ये बता रहे हैं कि भाई ये कॉपी है, इसका कंटेंट इंडेक्स मत करो, ये उस मेन पेज की कॉपी है, सिर्फ उसका कंटेंट इंडेक्स करो। सो हम जो फिल्टर्ड क्राइटेरिया है वो google में नहीं चाहते, हम सिर्फ स्मार्टफोन्स का पेज चाहते हैं। स्मार्टफोन का पेज तभी नज़र आएगा जब आ, वो हम उसको ऑप्टिमाइज़ करेंगे। अगर उसके साथ हम मल्टीपल पेजेस, उसके सब पेजेस जिसमें फोर रेटिंग्स की क्राइटेरिया, थ्री रेटिंग्स का, वन का, फाइव का, मतलब इतने सारे क्राइटेरियाज बनेंगे और इतनी सारी उसकी कॉपीज़ बन जाएंगी कि वो सब डुप्लीकेट में काउंट होंगे और google हमें पेनल्टी के तहत हमें रैंकिंग हमारी ख़त्म कर देगा। सो ये काफ़ी सीरियस इशू है। अगर इसको आप नहीं ध्यान देंगे तो अल्टीमेटली आप रैंक ही नहीं करेंगे और आपका कंपेटिटर आपके ऊपर रैंक कर जाएगा। सो आप अपनी वेबसाइट कर रहे हैं या किसी भी क्लाइंट की वेबसाइट कर रहे हैं, चाहे वो रेगुलर वेबसाइट है चाहे वो ई कॉमर्स की वेबसाइट है, डुप्लीकेसी डुप्लीकेट जो कंटेंट है वो क्रिएट हो जाता है, उसको आपने फिक्स करना होता है। तो ये चीज़ें मैनुअल करने के लिए हैं। अगर आप वर्डप्रेस यूज़ कर रहे हैं तो वर्डप्रेस में भी प्लगइन्स मिल जाते हैं, जिससे योस्ट का प्लगइन ऑटोमेटिकली हर पेज पे canonical टैग खुद ही डाल देता है। वो योस्ट का अगर SEO का प्लगइन आप वर्डप्रेस में डालें तो आपको canonical टैग डालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने फॉर एग्जांपल दो पेजेस बनाए हैं और आप दोनों समझते हैं कि दो डिफरेंट पेजेस हैं, थोड़ा डिफरेंट कंटेंट है, लेकिन google नहीं, आप आप नहीं चाहते कि google आपको पेनलाइज करे उन दो पेजेस की वजह से, तो आप उसकी सेटिंग्स में जाकर उस डुप्लीकेट पेज के ऊपर मेन पेज का वो यूआरएल डाल सकते हैं। ये प्लगइन क्या करेगा, ये प्लगइन आपके इस यूआरएल को उसके ऊपर एज अ canonical डाल देगा और जब भी वो google इसको क्रॉल करेगा वो देख लेगा कि भाई ये कॉपी है उस मेन पेज की और मुझे कॉपी को इंडेक्स नहीं करना, मुझे मेन पेज को इंडेक्स करना है। और जब भी कोई यूज़र सर्च करेगा तो उसको सिर्फ एक ही पेज google में नज़र आएगा। सो ये एक और तरीका है डुप्लीकेशन को रोकने का, जिसमें आप 301 रीडायरेक्ट नहीं लगा सकते, वहाँ पर आप canonical टैग से डुप्लीकेशन हैंडल करते हैं।